नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पाम का एनालिसिस करेंगे। देखते इस पाम में क्या क्या खूबियाँ है और क्या कमियाँ हैं। सबसे पहले नजर जाती है अंगूठे की ओर। अंगूठे का अग्रभाग भाग काफी नुकीला है, तो व्यक्ति में जिद होती है अपने कार्य के प्रति, पर अंगूठा छोटा है तो व्यक्ति के व्यक्तित्व को लोग उस तरह से नहीं स्वीकार करते, कहीं ना कहीं कमी रहती है उस व्यक्तित्व को स्वीकार करने में। जब अंगूठा बड़ा होता है तो सामने वाला आपके व्यक्तित्व को एक्सेप्ट करता है। अब इनकी उंगलियां देखते हैं, उंगलियां हथेली के मुकाबले काफी छोटी है, तो ये लोग फास्ट निर्णय लेते, पर ऐसे लोगों के हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या काफी ज्यादा रहती है। ये लोग जल्दी जल्दी निर्णय लेकर जीवन की आपाधापी में या कार्य क्षेत्र में अच्छे खासे आगे निकल जाते। अब इनकी हथेली देखिए, कंप्लीट रेक्टेंगल है, तो इसका मतलब ये ज्यादातर अपना कार्य बोलकर करते होंगे। अब इनकी उंगलियों को देखते, सूर्य की उंगली भी अच्छी खासी बड़ी है, तो हिम्मत अच्छी खासी होगी, कोई भी निर्णय लेने में काफी हिम्मती साहसी होंगे ये। छोटी उंगली लगभग फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है सूर्य की उंगली के, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीजों को याद रखना, कम्युनिकेशन, चीजों को संभाल कर रखना, ये सारे गुण व्यक्ति में होते हैं। अब थोड़ा सा अंगूठा इनका अगर बड़ा होता तो सोने में सुहागा होता, पर व्यक्ति ईश्वर हर चीज हर इंसान को नहीं देता है। अब देखने वाली बात यहां पर चलते हैं। अब इनके बुध पर्वत पर, बुध पर्वत पर देखें तो काफी उभरा क्षेत्र है और अपने आप में उभरा हुआ है, तो ऐसे लोगों में बिजनेस एक्यूमेन बहुत अच्छा रहता है। बिजनेस की सोच, व्यापार वाणिज्य की सोच इन लोगों में काफी अच्छी होती है और दिखने में भी सुंदर होते हैं और इनकी वाणी भी स्पष्ट और थ्रू द पॉइंट होती है। यानी आप इनको जो चाहिए या सामने वाले को जो चाहिए वो इनको बताने को बहुत अच्छी तरह से आता है, जब इस तरह का बुध पर्वत अच्छा उभरा हो तो। और इस पर उंगलियों पर बहुत सारी खड़ी निशान लाइनें भी चल रही है, तो ये मित्रों के मित्र होंगे, इन ऐसे लोगों के मित्र भी अच्छे खासे होते हैं। अब चलते इनके सूर्य पर्वत पर। सूर्य पर्वत पर देखे तो एक लाइन सीधी चल रही है और एक लाइन यहां से निकलकर इस तरह से चल रही है, तो इसका मतलब होता है व्यक्ति का जो जीवन होता है वो स्थिर होता है।
और एक साइन यहाँ पर बढ़िया सी बनी है, वो ये है ट्रायंगल। सूर्य पर्वत पर जब भी ट्रायंगल बनता है तो व्यक्ति के जीवन में अच्छा खासा लाभ देता है। व्यक्ति को पैसा भी देता है, समृद्धि भी देती है, देता है, प्रॉस्पेरिटी भी रहती है लाइफ में, और आम लोगों से काफी सफल व्यक्तित्व रहता है व्यक्ति का। ये सारे गुण और उसकी जो दिल की इच्छाएँ रहती है लगभग जीवन में सब पूरी होती है। ये एक सबसे बड़ी खासियत होती है सूर्य पर्वत पर ट्रायंगल होने से। और इनका ट्रायंगल काफी अच्छा, सुंदर, बढ़िया ट्रायंगल है। अब देखते हैं इनकी और एक खासियत। एक यहाँ से लाइन, इस फोटोग्राफ में तो सही नहीं दिख रही है, पर यहाँ से एक लाइन निकलकर इतनी डार्क चल रही है और यहाँ से थोड़ी सी हल्की एक थोड़ा सा शुक्र वलय का पार्ट भी बन रहा है, हल्का सा। तो ये आम लोगों से ज्यादा पैसे कमाने वाले व्यक्ति होंगे जब इस तरह का शुक्र वलय। हाँ, मूड का प्रॉब्लम, मूड स्विंग का प्रॉब्लम इनको रहता होगा। ये शुक्र वलय के कारण व्यक्ति को इस तरह का प्रॉब्लम रहता है। और ये जो लाइन है, ये लाइन, ये इनके फूडी नेचर को भी दिखाती है। व्यक्ति फूड के प्रति थोड़ा सा ज्यादा जागरूक होता है, अच्छा खाने की आदत होती है ऐसे लोगों को। अब चलते इनके शनि पर्वत की ओर। शनि पर्वत दो तरह का है, यहां से फ्लैट रोड की तरह और यहां से थोड़ा सा उभरा हुआ है, तो मिक्सचर क्वालिटी होती है। शरीर में कभी-कभी आलस भी रहता होगा और कभी-कभी एनर्जेटिक रहते होंगे। इस तरह का स्वभाव इनका मिक्स स्वभाव होता होगा। और यहां पर एक लाइन इस तरह से मुड़ रही है और एक लाइन यहां से ऐसे जा रही है गुरु पर्वत की ओर। इसका मतलब इनको कोई ना कोई सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ या ऐसे लाभ ये लाइन दिखाती है। पर ज़्यादातर जिस तरह के पाम की बनावट है, और इनसे मेरी बात भी हुई, ये पार्ट चौड़ा है और ये उससे थोड़ा सा कम चौड़ा है, तो व्यक्ति जॉब में रहता है और ये 100% सरकारी जॉब में। और शनि पर्वत पर एक एंटेना भी बना हुआ है, तो व्यक्ति के जीवन में ये भी आम इंसान से थोड़ा धन ज़्यादा देता है। यहाँ पर दो तीन हो तो थोड़ा सा और ज़्यादा धन आता है, पर एक भी एक्स्ट्रा धन की प्राप्ति करवाता है।
अब चलते हैं इनके गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत पर दूसरे फोटोग्राफ में यहाँ पे क्लियर कट स्क्वायर बनता दिख रहा है। तो स्क्वायर का मतलब है व्यक्ति 32 साल के पहले खुद का घर लेता है, 36 साल पर अथॉरिटी पोजीशन में पहुँचता है और कितना भी गरीब घर में पैदा हुआ हो, व्यक्ति अपनी जगह जीवन में अच्छी तरह बना लेता है। ये सारे गुण व्यक्ति को स्क्वायर के कारण मिलते हैं, प्लस बोलने की कला में एक्सपर्ट होता है। और इनका गुरु पर्वत अपने आप में उभरा हुआ है, कहीं पर भी इस तरह का दिख नहीं रहा है कि दबा है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। ऐसे लोगों को पारिवारिक संपन्नता अच्छी होती है, प्रॉस्पेरिटी ज़्यादा मिलती है इनको पारिवारिक। जब आपका गुरु कहीं से भी डिस्टर्ब है तो आप पारिवारिक से प्रॉब्लम क्रिएट होता है, आपके परिवार के अंदर सुख शांति नहीं रहती, कोई ना कोई इश्यू चलता ही रहता है। <coughs> पर इस तरह का गुरु पर्वत परिवार की सुख शांति बहुत देता है, बहुत प्रॉस्पेरिटी देता है। शांति से व्यक्ति जीवन अपना पूरा जीवन शांति से निकाल लेता है, परिवार की झंझट मारिया उनके जीवन में नहीं आती। अब इनका अंदरूनी मंगल काफी उच्च ग्रेड का, एक तरह का खिलाड़ी जैसा मंगल है अंदरूनी मंगल, पर उस पर जो रेखा है वो इस मंगल को थोड़ा सा बिगाड़ रही है। पर अगर ये बहुत साफ होता तो हो सकता है ये राष्ट्रीय स्तर के भी खिलाड़ी बन सकते थे या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के भी खिलाड़ी बन सकते थे। पर ये जब लाइनें आ जाती है तो इस पर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। पर फिर भी ये अच्छा खासा कोई ना कोई स्पोर्ट्स के मास्टर होंगे। इस तरह का जब अंदरूनी मंगल होता है तो व्यक्ति कोई ना कोई खेल के अंदर कला निपुण होता है, यानी उस खेल में निपुण होता है। अब चलते हैं इनके बाहरी मंगल के। बाहरी मंगल बहुत ज्यादा उभरा हुआ तो नहीं है, पर दबा भी नहीं है। तो ये एक व्यक्ति को कंफर्टेबल फील तो कराते होंगे, उस लेवल का नहीं जहाँ बहुत सारा उभरा होता है, तो जिस लेवल से कंफर्टेबल सामने वाला व्यक्ति फील करता है उतना तो नहीं, पर फिर भी कंफर्ट तो सामने वाला फील करता होगा जब ये मुलाकात करते होंगे तो। और संकट के समय ये अच्छा खासा व्यक्ति को लड़ने की ताकत भी देता है। और इनका ये जो समय गया होगा उस समय ये इस मंगल ने पूरी हेल्प की होगी। अब चलते हैं इनके चंद्र पर्वत पर। चंद्र पर्वत अच्छा खासा उभरा हुआ है, और साफ है। और देखने वाली बात है कि इनकी जीवन रेखा पूरी इस तरह से चंद्र की ओर जा रही है। अगर ये सरकारी जॉब में नहीं होते तो हो सकता था ये फॉरेन में भी सेटल हो सकते थे, क्योंकि इनकी जीवन रेखा जिस तरह से चंद्र को छू रही है तो ये हो सकता है ये घर से दूर इनका बसेरा हुआ हो, कोई जॉब के कारण या किसी कारणवश। पर अगर ये सरकारी जॉब में नहीं होते तो हो सकता था इनका विदेश में भी सेटलमेंट हो जाता। और एक बुध रेखा यहाँ से ऐसे चल रही है, तो ये छोटी रेखा है, बहुत बड़ी नहीं है। अगर यही पूरी होकर इस तरह से चल जाती तो लाइन ऑफ इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट होती, प्रोनाउंसिएशन में तकलीफ आती है, पर इस तरह की लाइन अच्छा खासा फल देती थी। पर ये एक केवल छोटी सी लाइन है। अब चंद्र पर्वत अच्छा है तो सोच रिफाइंड होती है व्यक्ति की, अच्छा खासा ज्ञानी होता है व्यक्ति। इनके पास बैठो तो अच्छा खासा ज्ञान लेकर उठने मिलता है, यानी व्यक्ति को अच्छा खासा ज्ञान प्राप्त होता है। अभी इनका शुक्र पर्वत भी देखने लायक है, काफी सुंदर गुलाबी कलर है और अच्छा खासा इलाका भी लिया हुआ है, तो ये भी धन प्राप्ति में अच्छा खासा सहयोग देता है। और कोई आड़ी रेखाएं ज़्यादा नहीं है, तो इनको ज़्यादा विघ्न जीवन में नहीं आते होंगे। इतनी लाइनें एक बार चल जाती है, थोड़ी कुछ डिस्टर्बेंस लाती है पर एक बार चल जाती है। और ये शुक्र रेखा ये इनको लग्जरी लाइफ जीवन में दे रही है। अब चलते इनकी लाइनों की ओर। लाइनों की अगर देखें तो कंप्लीट गुरु पर्वत से स्टार्ट होकर हृदय रेखा निकल रही है, तो ये अच्छी साइन है, व्यक्ति भरोसेमंद होता है। पर इस रेखा पर ज़्यादा अंदर से गुरु से नहीं निकल रही है तो नॉर्मल स्वभाव रहता है, बहुत ज़्यादा अंदर से निकले तो व्यक्ति बहुत आदर्शवादी होता है। पर इस तरह की हृदय रेखा व्यक्ति को काफ़ी भरोसेमंद, विश्वासु किस्म की बनाती है। ये किसी का भी पाँच दस रुपया भी बाकी नहीं रखते ऐसे लोग। और यहाँ पर जो लाइनें नीचे चल रही है, ये व्यक्ति को लोगों को सहायता करते होंगे और इनका पैसा डूबता होगा, यानी पैसा सामने वाले देते नहीं होंगे, लॉस होता होगा इनको, इस तरह का स्वभाव इनका होगा। और यहाँ पर हार्ट लाइन डबल्ड हो रही है। जब यहाँ पर से डबल्ड होती है तो व्यक्ति पर जिम्मेदारियों का बोझ काफ़ी आ जाता है। और ये उम्र लगभग बावन के बाद इनके जीवन में इस तरह का जिम्मेदारी का बोझ बढ़ा होगा और हार्ट पर फिर प्रेशर आता है, यानी एक खुलकर नहीं रह पाता व्यक्ति।
जब सिंगल हार्ट लाइन होती है तो व्यक्ति अपना जीवन खुलकर जी सकता है। जब डबल होती है तो कहीं घूमने भी जाएगा तो बोझ रहता है उसके सर पे, कोई टेंस रहता है, खुलकर उस जगह का आनंद नहीं ले पाता। ये अगर किसी के हाथ में इस तरह की अगर डबल लाइन होगी तो आप चीज नोट करना, आप कहीं पर घूमने भी जाओगे तो आपका केवल शरीर वहाँ जाता है, केवल शरीर जाता, आत्मा कहीं और होती है, यानी आपका मन कहीं और होता है। इस तरह का स्वभाव बनता है व्यक्ति का। अब चलते हैं इनकी माइंड लाइन पर। माइंड लाइन जीवन रेखा से चल रही और ऐसे देखा जाए तो गुरु पर्वत से टच होकर निकली है, तो व्यक्ति काफ़ी जिद्दी होता है, अपने कार्य के प्रति अच्छा खासा जोर लगाने वाला होता है और अच्छी खासी सीधी माइंड लाइन, काफ़ी बड़ी माइंड लाइन है, ये एंड तक जा रही है। तो बुद्धि का सागर होता है, इनके पास बुद्धि का अपार ज्ञान होता है। व्यक्ति पाँच मिनट भी अपना समय बिना ज्ञान के गुजारता नहीं, अच्छे खासे ज्ञानी होते ये लोग और अपने बुद्धि के बल पर अच्छा खासा विकास जीवन में करते हैं। और इस माइंड लाइन पर मुझे कोई दोष नहीं दिख रहा कहीं पर भी, कहीं पर भी दोष नहीं है। जब भी कोई रेखा इनकी काट रही होगी उस पीरियड में इनको कमर का दर्द जो पाँच दस दिन का आता है उस तरह का दर्द इनको आया होगा जीवन में तीन चार बार। इनको जो एक आठ दस दिन का जो दर्द आता है उस तरह का दर्द इनको भी जीवन में कभी-कभी अभी तक की लाइफ तक दो से तीन बार इनको उस तरह का दर्द आया हो सकता है। अब चलते इनकी जीवन रेखा पर। जीवन रेखा को देखे तो शुरुआत में ही यहाँ पर सफलता दिखा रही है, तो ये उम्र होगी लगभग बाईस तेईस के आसपास, इनको कोई अच्छी सफलता जीवन में मिली होगी। पर जीवन रेखा इतनी भी खराब नहीं शुरुआती और इतनी अच्छी भी नहीं है, संघर्ष रहा होगा। और उम्र 25 के बाद, उम्र 25 के बाद इनका जीवन थोड़ा और संघर्षमय रहा होगा और उसके बाद उम्र 30 के बाद इनका जीवन धीरे धीरे सेटल होते होते 30-32 के आसपास से ये इनकी जीवन रेखा अच्छी खासी नीचे की ओर चल रही है अप टू एंड तक, और नीचे आकर घुमाव ले रही है। तो व्यक्ति परिवार से टच में रहता है, परिवार का ख्याल रखने वाला होता है, हर व्यक्ति से संपर्क रखता है, इस तरह का नेचर व्यक्ति का बनता है जब जीवन रेखा घूम जाती है शुक्र पर्वत की ओर और यहाँ पर डबल हो रही है तो हो ना हो इनको यात्रा बहुत जीवन में करनी पड़ी हो सकती है। और अब चलते इनके मनी ट्रायंगल को देखते हैं। मनी ट्रायंगल क्या कह रहा है? मनी ट्रायंगल ओपन है, कहीं से भी पैक नहीं है, नहीं यहाँ पर फेट लाइन पूरी है, नहीं ये कंप्लीट हो रहा है, कहीं पर भी कंप्लीट नहीं हो रहा है। तो हो ना हो इनका खर्च का जो पैमाना है जीवन में काफ़ी अधिक होगा, काफ़ी अधिक खर्च रहता होगा। अब इनकी फेट लाइन को भी समझने की कोशिश करते हैं। सबसे बड़ा कट इनकी फेट लाइन पर आया होगा उम्र लगभग 26-27 के आसपास। ट्रिमेंडस आर्थिक तकलीफ इनको हुई होगी उस समय, ट्रिमेंडस जबरदस्त कट है ये। और उसके बाद इनकी फेट लाइन को देखे तो बहुत सारे रूप है। यहाँ आगे चली, यहाँ से एक और लाइन जॉइंट हो रही है, फिर यहाँ से जो जीवन की इनकी शुरुआत हुई, यानी उम्र लगभग सही शुरुआत इनकी जीवन की हुई होगी लगभग तीस के आसपास से, और फिर भी यहाँ पर भी एक कट आया, यानी उम्र इकतीस के आसपास, और इनको एक आर्थिक कष्ट आया होगा। और फिर धीरे धीरे इनकी जीवन रेखा 36 के बाद या 35 के बाद स्ट्रांग होती चली और ये यहाँ पर सीधी बढ़ी। और इस फेट लाइन पर, इस फेट लाइन पर यहाँ पर एक और कट आया, उम्र लगभग 40 के आसपास, चालीस फोर्टी वन के आसपास। और एक कट जो परिवार के लिए कोई खर्च किया होगा उम्र तिरपन के आसपास या बावन के आसपास इनको, और एक खर्च अभी इनकी उम्र 57 है, एक खर्च इनको 55 के आसपास आया होगा। और इसके बाद इनकी फेट लाइन देखते हैं अपन तो एक हल्की सी हो गई है। तो हो ना हो अभी धीरे धीरे इनको अपना जहां काम करते होंगे वहां लोगों का सहयोग नहीं मिल रहा होगा, कोई ना कोई ऐसी तकलीफ आ रही होगी इनको, जो सहयोग कहते हैं लोगों का वो नहीं मिल रहा होगा, लोग इनको डिस्टर्ब कर रहे होंगे और इनका खर्च का पैमाना भी अच्छा खासा अभी बढ़ गया होगा, क्योंकि ये लाइन यहाँ पर हल्की हो गई है और जैसे एक मिट्टी मिट गई है उस तरह की इनकी फेट लाइन है।
पर इसके बाद उम्र लगभग बासठ के बाद फिर वापस इनकी इनकम यहाँ से शुरू हो रही है और एक फेट लाइन इनकी यहाँ से डेवलप हुई है। एक ये, एक यहाँ पर दो सोर्स और तिरपन चौपन में इन्होंने क्रिएट किए और आगे जाकर ये एक बनकर आगे इस तरह से जा रही है। तो इनके पास इनकम का स्रोत, एक जो इनकम होगी वो वो पैसा इनके पास बच रहा होगा, पर ये जो गवर्नमेंट जॉब है उसके अंदर धीरे धीरे इनको आगे लोगों का सहयोग कम होते जाएगा और खर्च का पैमाना भी बढ़ जाएगा। और उसके बाद आ जाएगी रिटायरमेंट और उसके बाद स्मूथ इनका जीवन हो जाएगा। पर ये छप्पन के बाद या पचपन के बाद इनको ये तकलीफ आ रही होगी। अच्छा खासा लोगों का सहयोग ही नहीं मिल रहा होगा, ये इनकी फेट लाइन से दिख रहा है। तो आशा रखता हूं इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।